हेलो टेक जंकीज कैसे हो आप सब और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कैसी लड़ाई की जिसमें एक तरफ हम इंसान है और दूशे दरफ हमारे द्वारा ही बनाया गया आर्टिफिशल इंटेलिजेंस है जिसको हम शॉप्व में AI भी बोलते हैं जो कि अभी इस सम लेकिन AI क्या करता है कि आपको अंसर निकाल के देता है अब वो आपके लिए कितना रेलेवेंट है कितना रेलेवेंट नहीं है आपकी उपर है लेकिन अपने हिसाब से वो मोस्ट रेलेवेंट आंसर आप लोगों को निकाल के देता है तो अब इससे क्या है कि लोगों को य जिसके लिए लोग hire किये जाते थे तो अब mods लोगों को क्या लगने लगा है कि जी इससे नोकरी पे खत्रा हो रहा है नोकरी पे बात आ रहे हैं लोगों की तो इस वीडियो में उन सब चीजों के बारे में ही हम लोग बहुत ही आसां शब्दों में बात करने वाले हैं कई reports उठाएंगे जिसमें firms हैं उनके owners ने उनके CEOs ने क्या बोला है इन सब चीजों पर इस AI पर जो AI का इतना ज्यादा एक भुचाल आगे रखा हुआ है इस पर बड़े-बड़े CEOs का managing directors का क्या कहना है उन सब चीजों के बारे में इस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं काफी interesting होनाए वाला है वीडियो चैनल पर पहली बार आया है तो subscribe करके बेल आइकन दवा देजेगा ताकि हमारे ऐसे latest interesting videos आप लोग तक सबसे पहले पहुँच पाएं दो तो सबसे पहले सवाल तो यह है कि क्या AI है यह हम लोगों की नौकरियां चीन लेगा अब देखो इसमें सीधा सीधा कोई जवाब नहीं है इसलिए क्योंकि कुछ फिल्ड में नौकरियां जा रही है तो कुछ फिल्ड में नौकरियां बढ़ेंगी भी कोरसेरा है उसके जो सीईओ है जेफ मेग्योन कालडा उन्होंने लिव्मिंट से बात किसे में यह चीज बढ़ाई है कि जो स्टी एम है इसमें जो नौकरियां है वो और भी जादा बढ़ने की उमीद है अब स्टी एम क्या है एस से साइंस टी इस से टेकनोलोजी इस से इंजिनियरिंग एम से मैथमेटिक्स ठीक है अब और एक खुदी डेवलपर की डिमांड बढ़ा रहा है दोस्तों अजे सेटिया जो इन्विसिबल मेटा डॉन के सीयों हैं वो बोल रहे हैं कि हमने हमारे कंपनी में कॉंटेंट राइटर्स जो हम कि अगर एक फिल्ड से आपकी नोक्रिया थोड़ी कम होंगी तो दूसरे फिल्ड में नोक्रिया बढ़ भी रही है तो आप यह देखोगे तो नोक्रिया ओवराल ऑन एन एवरेज कम नहीं हो रहे हैं एवरेज में आपका संतुलन बना रहेगा लेकिन हां कुछ फिल्ड ऐस जाथा मानलो मुझे कोई फलाना फलाना टॉपिक पे कुछ स्क्रिप्ट चाहिए मानलो ठीक है मैंने चैट जीपीटी में डाला वो मुझे एक स्क्रिप्ट निकालके दे सकता था लेकिन जो गूगल बार्ड है वो तो क्रियेटिव तरीके से भी उसमें अपने अपनी कि जितना इनोवेटिव सोच के अब्जर्व करके हम लोगों को सब चीजें करके वह सब चीजें जो लिखते थे वह खेर अभी यह एक तो नहीं कर पायागा लेकिन हाँ काफी हत तक क्रियेटिवीटी उसमें भी आ रही है लेकिन अगर कॉन्टेंट राइटिंग में कम हो रहा है तो टेक डेवलपर्स की नोकरियां बड़ भी रही है यह भी अजे सेतिया ने कहा है लेकिन दोस्तों एक दिक्कत वही है कि यह जो चैट जीपीटी है या फिर जो AI है यह हम सब लोगों को एक ही लेवल पर लेके आ जाएगा अब एक लेवल का मतलब देखो यह दोस जो कोड लिखता है अपने सोच वोच के और अपने एक्सपीरियंस से सारी चीज़े करता है ठीक है और दूसरा वहीं पर एक डेवलपर है जो चैट जीपीटी यूज करता है या और भी कोई AI टूल यूज करता है वो भी वही कोड़ को लिख लेगा ठीक है अब तो चैट बीडियो में जैसे आप लिख सकते हो ना कि जी मेरे को यह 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 चीज करनी है उसके लिए मेरे को एक कोड लिखे दो HTML कोड दो फिर CSS कोड दो यह सारी दो फिर वह वहां जाकर पेस्ट कर दोगे और थोड़ी बहुत तो आपको सेम लेवल पे लाकर रखतेगा एक जो बंदा बहुत ज़्यादा हाड वर्किंग है बहुत ज़्यादा मतलब सीख रहा है वह सारी चीज़े कर रहा है और एक जो केवल इन सब AI वेगरा को यूज करके अपनी कोडिंग करता है तो वो मुझे ऐसा लगता है लेकिन यह ऑन ग्र आगा गुपता जो कोरसेरा इंडिया के मैनेजिंग डिरेक्टर है वो यह कह रहे है कि आगे आने वाला समय तो और भी मस्त है और भी धमाकेदार है क्योंकि देखो AI उन लोगों के AI तो ऐसा हो जाएगा कि जैसे आप Excel यूज करते हो ना खोल वल के जो भी आपको डेटा वेटा चाहिए आप ले लेते हो लेकिन जब AI बहुत जादा लोगों के परचलित हो जाएगा तो क्या होगा कि आप सीधा AI में ही question पूछोगे AI ही आपको उसका answer देगा जैसे Google का बार्ड हो गया चैट GPT हो गया परस्पेक्टिव हो गया यह सारी चीज़े हैं तो इसमें आपको लिंक्स अगरे नहीं मिलेंगे वो लिंक्स से ही जो आपके लाइक information है वो उसको fetch करके आपको एक जगह पे लाके देदेगा ठीक है बस यह है कि आपको क्या जानना है वो आप उसको उस तरीके से express कर पाओगे आपको पूरा answer देद तो यह भी एक बहुती interesting चीज़ है लेकिन एक और चीज़ यह कहीं जा रही है कि जो अभी AI है वो बहुती छोटे स्थर पर है बहुती एकदम बच्चा है वो आभी आने वाला समय तो बहुती कमाल का होने वाला है आगे आने वाले अभी अभी क्या होता है दिको मैंने एक और वीडियो में बात करी थी अभी क्या होता है कि AI क्या करता है कि मानलो कुछ भी हमने सवाल पोचा वो अलग अलग जो आर्टिकल्स हैं जो कहीं से डेटा मिल रहा है उन सबको फेच करता है लाक्य आपको दे देता है आगे आने वाले समय में AI क्या करेगा जब AI डेवलप होना स्टार्ट होगा और चीजें उसमें इंप्लिमेंट होंगी चीजें जाएंगी वो क्या करेगा वो खुद से ही डेटा बनाना स्टार्ट कर देगा मतब खुद से ही प्रेडिक्ट करना स्टार्ट कर देगा खुद से ही आपके सवालों के जवाब जनरेट करना स्टार् कर देगा ठीक है तो वो सारी चीजे हैं तो उस समय नोकरियों पे खत्रा और बढ़ सकता है अभी ऐस सच उतना जादा नहीं है तो इससे दोस्तों आप ये भी समझ सकते हो कि पढ़ाई वगेरा में जो एजुकेशन है हमारा वो काफी जादा स्टेंटन होगा उसमें आपको नह नहीं तरीके से यह चीजें सीख पाओगे पढ़ाई हो गया पढ़ना कैसे है वुसब हो गया पढ़ाना कैसे है वुससा मों तो यह सारे चीजों में काफी जादा चीज़े हम लोगों के फिवर में याएंगी प्रे Pacific आप अग तो अगर एक तरफ से हम उसका side effect देख रहे हैं तो दूसरी तरफ से हमारे लिए कुछ फायदा भी होगा, हमारे को कुछ सीखरे को भी अच्छे चीज़े मिलेंगी, दोस्तों the AI idea of India, जो EY की एक report 104 पनों की report है, उसमें वो लोग दावा कर रहे हैं, कि जो इंडिया की GDP है, व देखने को मिल सकता है आप लोगों को, और दोस्तों उनका कहने यह है कि सभी sectors को फायदा होगा, especially business services, education, health care, or retail, इन सभी फायदा होने वाला है, इसमें हमको सिर्फ इतना नहीं देखना है, कि जी नौकरी आ जाएंगे, हमको यह भी देखना है, जो विकास होगा, वो भी कि creativity में तो हम इनसानी बाजिगर है, ठीक है, आगे कल क्या होने वाला है, कल क्या नहीं होने वाला है, वो सब को तो अभी side में रख देते हैं, अभी के हिसाब से देखा जाए, तो जैसे मैंने पहले भी बोला, कि creativity में तो हम ही हैं, वो कहां से क्या-क्या चीजे उठानी है, ये चाचा कैसे बोलते हैं, ताओ जी कैसे बोलते हैं, भाईया कैसे बोलते हैं, वो सब तो हम ही कर सकते हैं, उसमें तो हम ही बाजिगर हैं, दोस्तों, humans और AI का जो combination है वो चीजों को काफी बहतर करेगा आगे आने वाले समय में, और काफी जादा sectors जो हैं, जैसे कि आपका मीडिया सेक्टर हो गया उसके बाद आपका इंटर्टेन्मेंट सेक्टर हो गया टेक्नलोजी सेक्टर हो गई हेल्थ केर सेक्टर हो गई इसमें humans प्लस AI का जो combination है जो काफी जादा धमाल कर सकता है और इससे क्या होगा फायदा at the end of the day हम लोगों कोई होगा ना पाएंगे और अपनी रेलेवेंसी को प्रूव कर पाएंगे कहीं पे भी हो हम चाहे वो जॉब हो चाहे वो आप अपना personal खुद का business कर रहे हो वो हो चाहे आप किसी भी सेक्टर में कुछ भी काम कर रहे हो वो हो हमको AI को AI से डरना नहीं है हेल्थ केर सेक्टर में इसका मतलब एक बहुत ज़ादा expectation है कि हेल्थ केर सेक्टर में काफी ज़ादा revolution लेके आएगा तो वो एक देखने ला एक चीज़ होगी जरूर तो आपने जो भी आप लोग के विचार हैं जो भी चीज़ें हैं थौट्स हैं नीचे कमेंट सेक्टर में अपसाथ शेयर करिए हम उसको पढ़ेंगे और उसके बाद हम समझेंगे कि जनता क्या सोच रही ये तो भाई हमारे कुछ ओपीनियन्स थे कुछ थौट्स थे इसमें कुछ हमने कुछ लोगों के इंटर्व्यू से कुछ चीज़े कलक करके निकाली तो दोस्तो यही सब चीज़े थी आप लोग भी नीचे कमेंट सेक्टर में अपने अपनी राय देंगे यही तक था दोस्तो इस वीडियो में मिलते हैं अगले किसी वीडियो में तब तक लिए नौशकार जय हिंद